नमस्कार दोस्तों, ज्ञान कोचिंग सेंटर के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं खीरे के बीज। खीरा, जिसका वैज्ञानिक नाम कुकुमिस सटाइवस है, इसके बीज में पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड होता है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। खाने में सिर्फ खीरा ही नहीं बल्कि उसके बीज भी बहुत फ़ायदेमंद हैं। ये बीज शरीर में पानी की कमी को पूरा करते हैं। खीरे के बीजों में हाइड्रो अल्कोहलिक और ब्यूटेनॉलिक कंपाउंड पाया जाता है, जो सेहत को कई फ़ायदे पहुंचाता है। खीरे के बीज में पाए जाने वाले पोषक तत्व ब्लड वेसल्स को साफ करने में मदद करते हैं, जिससे रक्त संचार में सुधार होता है और हार्ट अटैक व स्ट्रोक के खतरे को कम किया जा सकता है। कोलेस्ट्रॉल घटाने के लिए खाने के बाद एक चम्मच खीरे के बीज का सेवन करना चाहिए। खीरे के बीजों में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जो अपच और कब्ज की समस्या दूर करती है। खीरे के बीज में पाए जाने वाले विटामिन और मिनरल बालों और त्वचा के लिए टॉनिक का काम करते हैं। इससे चेहरे की चमक बढ़ती है। खीरे के बीज में एंटीबैक्टीरियल तत्व पाए जाते हैं, जो मुंह की दुर्गंध और कैविटी को कम करते हैं। खीरे के बीज एंटी माइक्रोबियल होते हैं, जो किसी भी संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। इन बीजों की तासीर ठंडी होती है, इसलिए आप इन्हें यूटीआई इन्फेक्शन होने पर डाइट में शामिल कर सकते हैं। सावधानी, खीरे के पके हुए बीजों का सेवन करने से बचें, इससे पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है। अगर खीरे से एलर्जी है तो इसका सेवन करने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें। धन्यवाद।